Hello friends, TwinSisStudy में आपका स्वागत है। आज हम आपके लिए लाए हैं regional transport office से संबंधित कुछ जानकारी, जिसमें आप पाएंगे कि आपके शहर में आपकी गाड़ी कितने नंबर पर है। चलिए कुछ जनरल इंफॉर्मेशन आपको बताते हैं। तो चलिए बता रहा हूँ मैं आपको, अधिकतम नंबर प्लेट दो तरह की होती है, एक yellow number plate और एक white number plate. इसके अलावा टेम्परेरी नंबर प्लेट एलोकेट होती है जब आप नई गाड़ी लेते हैं। तो यहाँ पे आपको H R fifty five A D three zero zero six ये की एक कमर्शियल नंबर प्लेट है। कमर्शियल नंबर प्लेट के बारे में आपको बताएंगे प्लेट में क्या-क्या होता है। तो कमर्शियल जो येलो कलर की जो प्लेट होती है ये आपकी हैवी जो व्हीकल्स होते हैं, लोडर ट्रक या कोई भी सामान वगैरह ढोते हैं तो उस, उस तरह के व्हीकल्स के में यूज होती है। वाइट नंबर प्लेट्स जो होती है वो हमारी आम, आम गाड़ियों में लगी होती है। आपको बताएंगे एच आर ट्वेंटी नाइन का मतलब क्या है, डी क्यू का मतलब क्या है, नाइन फाइव फाइव वन का मतलब क्या है और आपकी गाड़ी कौन से नंबर पर प्लेट कौन से नंबर पर है, आपको सब बताएंगे। टेम्परेरी नंबर प्लेट जब आप नई गाड़ी लेते हैं वो वाली होती है। तो आपकी जानकारी के लिए बता दूँ, हाई सिक्योरिटी नंबर प्लेट जो है rto ने मैंडेटरी कर दी है इंडिया में। और स्कूटर और मोटरसाइकिल की जो प्लेट्स हैं वो कैसे दिखती हैं वो आपको स्क्रीन पर दिख रही हैं। डिपेंड करता है आपके स्कूटर और मोटरसाइकिल के आगे वाली जगह किस तरह से फिट बैठती है, उसी तरह की नंबर प्लेट आपको लगा के दी जाएगी। तो नंबर प्लेट लगाने के लिए आपको rto ऑफिस में जाना पड़ेगा, जिसमें आपको, आ, आपकी आरसी, आपकी गाड़ी की आरसी और एक मोबाइल नंबर आपको रजिस्टर करना होगा, जहाँ पे आपको कुछ पेमेंट करनी होगी, फिर उसके बाद आपको प्लेट मिल जाएगी। तो प्लेट लेने के लिए कुछ rto ऑफिस आपको सात दिन का टाइम देंगे, समय देंगे, तो आप वहाँ जाके अपनी गाड़ी या स्कूटी ले जाके वहाँ पे आप लगवा सकते हैं। कमर्शियल व्हीकल के टैक्स स्ट्रक्चर, rto रूल्स और प्राइसेस अलग-अलग होते हैं। चलिए अब मैं आपको बता रहा हूँ कि नंबर प्लेट में क्या-क्या होता है। आपके सामने एक नंबर प्लेट है H R twenty nine D Q nine five five one. H R से पहले एक I N D का सिंबल लिखा हुआ है, उसके ऊपर एक होलोग्राम है और I N D के नीचे कुछ ग्रे कलर में आपको, अगर आप जूम करेंगे तो इसे आपको एक सीरियल नंबर दिखेगा, उसके बारे में बताने जा रहा हूँ। सबसे पहले होलोग्राम है। होलोग्राम किस चीज़ का होता है? सत्यमेव जयते का होता है। I N D का मतलब होता है कि भाई आपका एक इंटरनेशनल कोड है आपकी नंबर प्लेट में, आपकी गाड़ी पे। और I N D के नीचे जो होता है एक कंप्यूटराइज नंबर होता है, यूनिक सीरियल नंबर होता है I N D के बिल्कुल नीचे। आप जूम करके देख सकते हैं। एच आर का मतलब आपका स्टेट कोड है, एच आर मीन्स हरियाणा। और ट्वेंटी नाइन का मतलब है आपका डिस्ट्रिक्ट कोड, आपका जो ज़िला है उसका कोड क्या है। डी क्यू अल्फ़ाबेटिकली नंबर है, कुछ अलॉटमेंट होता है, rto गाड़ियों का नंबर अलॉट करता है, आपको नेक्स्ट स्लाइड्स में बताए जाएंगे, बताया जाएगा। और नाइन फाइव फाइव वन आपका एक रजिस्टर्ड नंबर होता है कि भाई आपका ये नंबर है। डी क्यू के साथ H R twenty nine D Q के साथ आपका नाइन फाइव फाइव वन ये नंबर है।
तो कंप्लीट नंबर प्लेट आपको ये दर्शाती है कि ये इंडिया की नंबर प्लेट है I N D Haryana state है 29 बल्लभगढ़ डिस्ट्रिक्ट है और डी क्यू एक सीरीज़ नंबर है और 9551 आपका गाड़ी का नंबर है। सेम आपको high security number plates yellow number plates पे भी मिलेंगी। टेम्परेरी नंबर प्लेट्स की वैलिडिटी कुछ दिन के लिए होती है, जब तक आप नया नंबर आपको अलोकेट नहीं हो जाता। तो बने रहिए इस वीडियो में जानने के लिए कि आपकी गाड़ी कौन से नंबर पर है आपके शहर में। चलिए आपको बताता हूँ कि आपको नंबर प्लेट दिख रही है H R twenty nine D Q nine five five one. यहाँ हम बात करेंगे कि डी क्यू का क्या मतलब होता है। अगर आपने बिना सीरीज़ अल्फ़ाबेट वाली कोई नंबर्स वाली गाड़ी देखी है तो कमेंट बॉक्स में लिखकर मुझे रिप्लाई करें। तो आपको बताते हैं कि डी क्यू का मतलब क्या होता है। आप सपोज करें कि rto जब rto नंबर अलोकेट करता है किसी भी गाड़ियों के, लेट्स सपोज करते हैं कि नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे गाड़ियाँ हैं। दूसरे शब्दों में कह सकते हैं कि rto ने कुछ दस हज़ार गाड़ियों को रजिस्ट्रेशन करना है, उनको नंबर अलोकेट करने हैं। तो रूल के हिसाब से सिर्फ चार डिजिट ही नंबर अलोकेट करेगी rto. तो पाँच डिजिट की कोई भी नंबर गाड़ियों पे नहीं होते हैं। तो अगर मान के चलें कि H R twenty nine A zero zero one से एक गाड़ी का रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होता है तो वो लास्ट तक जाएगा H R twenty nine A nine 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 तक, नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे तक। तो आपकी ए सीरीज़ वाली जो गाड़ी है वो उसमें नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे व्हीकल आ जाएंगे जिनका रजिस्ट्रेशन rto में हुआ है ए सीरीज़ का, हरियाणा के अंदर और बल्लभगढ़ के अंदर। तो जीरो जीरो वन जो नंबर है स्टार्टिंग से एलोकेट होता है। लोग जो हैं एक्स्ट्रा पैसे देके भी अपना कोई डिजायर्ड मनपसंद नंबर rto से एलोकेट करवा सकते हैं। आ, कुछ एक नंबर वीआईपी नंबर होते हैं जो कि वेरी इंपॉर्टेंट पर्सनस के लिए होते हैं, कुछ पॉलिटिकल्स लोगों के लिए होते हैं, कुछ फिल्म स्टार्स के लिए होते हैं, कुछ अदर जितने भी बहुत बड़े-बड़े लोग हैं जो जिस भी शहर में ज़िले में होते हैं, अधिकारी लोग होते हैं, उनको नंबर एलोकेट किया जाता है, उनके लिए रिजर्व रखा, रखा जाता है। तो अब मान के चलते हैं कि H R twenty nine A series zero zero one से लेके नाइन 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 तक चलती है, जिसमें दस हज़ार अप्रोक्सीमेट एक कम दस हज़ार व्हीकल हैं। उसमें जैसी सीरीज़ कंप्लीट होती है तो एच आर ट्वेंटी नाइन की बी सीरीज़ स्टार्ट हो जाती है, जो कि जीरो जीरो वन से शुरू होती है और नाइन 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 तक जाके रुकती है। इसी बीच अगर कोई दोबारा से वीआईपी नंबर लेना चाहता है बी सीरीज़ का तो वो एक्स्ट्रा पैसे दे के ले सकता है और कुछ एक वीआईपी नंबर्स भी अलोकेट रहेंगे बी सीरीज़ के अंदर। इसी तरह से सारी सीरीज़ चलती जाएंगी।
तो डी क्यू के साथ साथ आगे बढ़ रहे हैं हम आपके क्वेश्चन के आंसर देने के लिए कि आपके शहर में आपकी गाड़ी कितने नंबर पर है। चलिए बात करते हैं, ए सीरीज़ कंप्लीट हो गई है तो अब मान के चलें कि जेड सीरीज़ भी कंप्लीट हो गई है, जिसमें H R twenty nine Z series की जो अलॉटमेंट है आर टी ऑफिस में नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे व्हीकल रजिस्टर्ड हो गए हैं, जीरो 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 वन से लेके नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे तक। अब उसके बाद rto क्या करता है कि एक ए सीरीज़ कंप्लीट होने के बाद डबल डिजिट सीरीज स्टार्ट अल्फ़ाबेट्स की, जैसे for example H R twenty nine A, फिर एक ए और एक ही सीरीज और ऐड कर देगा rto, जिसमें फिर से जीरो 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 वन से लेके जो कि नाइन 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 तक चलेगा। इसी तरह से H R twenty nine A B series zero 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 one से नाइन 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 तक जाएगी, फिर H R twenty nine A C zero zero one से नाइन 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 तक, और चलते चलते H R twenty nine A Z zero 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 one से लेके नाइन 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 तक जाएगी। तो उसके बाद फिर बी ए सीरीज स्टार्ट हो जाएगी, क्योंकि ए के बाद ए वाली सीरीज फिर ख़त्म हो गई तो आपकी बी सीरीज स्टार्ट हो गई। तो B A series will start और जो कि एंड होगी twenty H R twenty nine B A zero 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 one से लेके H R twenty nine B Z nine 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 तक। चलिए सिंपल वर्ड में आपको बताता हूँ। एक ए सीरीज rto रजिस्टर करता है नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे व्हीकल को। तो अब अगर माने कि अल्फ़ाबेट्स हमारे जो हैं इंग्लिश में ए टू जेड तक ट्वेंटी सिक्स होते हैं, तो एक ए सीरीज़ में टोटल कितने साधन व्हीकल रजिस्टर्ड होंगे, हम उसको सिंपली मल्टीप्लाई कर सकते हैं twenty six multiply by nine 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 is equal to दो लाख उनसठ हज़ार नौ सौ चौहत्तर साधन एक ए सीरीज़ में rto रजिस्टर करता है, जिसकी लिमिट चाहे वो तीन महीने में हो जाए, चाहे वो चार महीने में, चाहे उसको एक साल या दो साल लग जाए, डिपेंड करता है कि लोग कितनी गाड़ियाँ परचेज करते हैं। rto के पास अपने खुद के रूल्स हैं कि जिस भी सीरीज़ में वो आप अपनी गाड़ियाँ रजिस्टर करवाना चाहते हैं, देना चाहता है लोगों को, तो वो अपनी सीरीज ऐड कर सकता है। जैसे H R twenty nine Z Z zero one zero one लगा देगा यहाँ पे। तो rto यहाँ पे जेड जेड ए भी स्टार्ट कर सकता है, जेड जेड कुछ भी अलग से स्टार्ट कर सकता है यहाँ पे अपनी मर्जी से। सो फाइनली हम आंसर की तरफ आते हैं। What is the rank of your vehicle? आपके शहर की कुल गाड़ियों में से आपकी गाड़ी किस नंबर पर है? अगर मान के चलें H R twenty nine D Q nine five five one आपकी गाड़ी का रजिस्ट्रेशन नंबर प्लेट है, तो आपकी गाड़ी बारह लाख नौ हज़ार चार सौ उनतीसवें नंबर पर है।
चलिए जानते हैं इसको। तो डी का मतलब है आपकी सी जेड की सीरीज पूरी कंप्लीट हो गई है। H R twenty nine C Z nine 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 ये सीरीज़ पूरी कंप्लीट हो गई है। उसके बाद डी स्टार्ट हुआ है और एक ए से लेके क्यू तक चल रहा है अभी, लेकिन पी तक कंप्लीट हो गया है, राइट।
दूसरे शब्दों में क्यू की पूरी सीरीज़ में से 448 साधन ऐसे हैं जिनका रजिस्ट्रेशन नहीं हुआ है, तो हम उसकी पूरी सीरीज़ में से हम 448 साधनों को कम कर देंगे। क्यू हमारा सत्रहवें नंबर पर आता है, तो एक सीरीज़ 001 से लेके 9999 तक हमारे पास 9999 साधन है, तो seventeen into nine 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 minus four four eight हम इसको सब्ट्रैक्ट कर देंगे।
हमारे पास यहाँ पर Q nine five five one का काउंट आ गया है और डी का काउंट निकाल के उसको हम उसमें ऐड कर देते हैं। तो जैसा कि मैंने पहले बताया, डी का मतलब है सी जेड सीरीज़ कंप्लीट हो गई है। तो एक बार फिर से बताऊंगा, पहली H R twenty nine A series से लेके जेड सीरीज़ तक, फिर उसके बाद डबल डिजिट स्टार्ट हो जाती है ए ए से लेके ए जेड तक, फिर उसके बाद दूस, दूसरी double digit H R twenty nine B A से बी जेड, और फिर तीसरी सी ए से सी जेड। इस तरीके से चार हमारी सीरीज़ कंप्लीट हो गई हैं। और जैसा कि मैंने बताया कि एक ए टू जेड सीरीज़ के अंदर दो लाख उनसठ हज़ार नौ सौ चौहत्तर व्हीकल आते हैं, तो हमारे पास चार सीरीज़ कंप्लीट हो गई हैं, तो हम चार से इसको मल्टीप्लाई करेंगे और क्यू सीरीज़ कंप्लीट मल्टीप्लाई करके उसमें से 448 घटाएंगे तो हमारा ये नंबर आ जाएगा, रैंक आ जाएगी कि आपका जो साधन है वो बारह लाख नौ हज़ार चार सौ उनतीसवें स्थान पर रजिस्टर्ड हुआ है। तो इस तरीके से हम किसी भी गाड़ी का नंबर प्लेट जानकर हम पता लगा सकते हैं कि वो गाड़ी आपके शहर की कुल गाड़ियों में से किस स्थान पर है।
अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही। अगली वीडियो में आप जानेंगे हरियाणा के जितने भी rto कोड्स हैं उनके नियर बाय सिटीज़ कौन सी हैं और उनका कोड क्या है, उनका नेशनल कैपिटल से कितना डिस्टेंस है। जानकारी अच्छी लगे तो लाइक एंड सब्सक्राइब कर दें। बाकी वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.